हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ विजया और आप देख रहे हो Vijaya's Creative Garden. फ्रेंड्स, मैंने जो है कुछ सामान मंगाया है अमेज़ोन से अपने terrace garden से रिलेटेड। आज जो है इसी की Unboxing करेंगे आपके साथ। फ्रेंड्स, ये सामान तो वैसे एक वीक पहले ही आ गया था, लेकिन इसको मैंने छोड़ रखा था, क्वारंटाइन कर दिया था। आज जो है आपके साथ खोलेंगे। फ्रेंड्स, इसमें जो है स्पेशली मेरे प्लांटर्स हैं, दो तरीके के अलग-अलग तरीके के प्लांटर हैं। कुछ प्लांटर्स जो हैं ये इंडोर प्लांट्स के लिए हैं, जिसको कि हम नीचे रखेंगे, वैसे और भी तरीके से यूज़ कर सकते हैं। और कुछ जो हैं टेरेस के लिए हैं, नर्सरी पॉट्स हैं स्पेशली। तो दोनों ही आपको दिखाते हैं और झट से पहले खोल लेते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले खुल रहा है मेरे ये ब्लैक वाले पॉट, ये वाले, ये हमने लिए हैं स्पेशली अपने सीडलिंग्स के लिए। ये, ये जो हैं ट्वेल्व ये हैं, मतलब टोटल जो हैं ये ट्वेंटी फोर ब्लैक वाले पॉट्स हैं। इसके साथ ही हमको जो है ये ट्वेंटी फोर पीसेस में ये मिले हुए हैं, ये वाली tray इन्हीं गमलों के नीचे रखने के लिए। ये टोटल ये ट्वेंटी फोर ये गमले हैं, ट्वेंटी फोर ट्रेज हैं। इनकी तो पूरी की कॉस्ट जो हमको मिली थी ये सिक्स सेवेंटी फाइव रुपीज़, मतलब सिक्स हंड्रेड सेवेंटी फाइव मिली थी। इस समय जब मैंने लिया था तब तो यही कॉस्ट थी। तो इस, इस सीजनल प्लांट्स के लिए ठीक है। कई बार हम लोग बीज वीज लगाते हैं तो गमले नहीं खाली रहते हैं ना, तो इसी में रख देंगे। हल्का है, देखिए प्लास्टिक ऐसी है कि दब रही है आसानी से। अब बहुत मजबूत तो नहीं है, लेकिन हाँ सीडलिंग ही इसमें हम लोग को लगानी है। जैसे गमले खाली नहीं रहते हैं तो उसी के लिए स्पेशली हमने लिया है कि अब तक इसमें मेरी सीडलिंग्स बड़ी होती रहेंगी, गमले फिर खाली होंगे तो मैं उस उनमें रिपोर्ट कर दूँगी। अच्छा, छोटी वाली भी ट्रेज आती हैं जिसमें कई सारे बने होते हैं, तो वो हमें अच्छी नहीं लगती है, उसमें बहुत कम स्पेस रहती है। तो ये जो है फाइव इंचेस इसकी हाइट है और डायमीटर जो है ये इसका सिक्स इंचेस का है। तो ग्रो होते रहेंगे, ठीक लग रहा है हमको। और सीजनल प्लांट्स ही स्पेशली लगाना, कोई परमानेंट तो नहीं लगाना है। वैसे एडीनियम वगैरह भी लगा सकते हैं, लेकिन मजबूत नहीं है ज़्यादा, ये हम आपको बता दें। तो अब दूसरी ये वाला जो बॉक्स है ये मैंने अपने इंडोर प्लांट्स के लिए लिया है। एक्चुअली मैं इंडोर कुछ मेरे प्लांट्स रखे हैं, तो वहाँ पर जो है येलो कलर के ही प्लांटर थे, तो मुझे इसलिए मैं येलो कलर ही लेना चाहती थी। और ये वाला दिखा तो मुझे इसकी डिज़ाइन बड़ी पसंद आई। तो ये जो है चार फोर पॉट्स हैं, ये वाले गमले हैं फोर प्लास्टिक के हैं। और ये जो है इसकी कॉस्ट जो है ये seven hundred forty nine rupees है। और इसमें जो कहा गया था कि आपको इन चार गमले के साथ एक फ्री में गिफ्ट मिलेगा पॉट का, मतलब छोटा सा गमला मिलेगा, लेकिन वो मुझे नहीं दिख रहा है, इसका मतलब हमको नहीं मिला है वो। ये पॉट काफ़ी बड़े लग रहे हैं, मेरे जो थे ये देखिए काफ़ी बड़े लग रहे हैं और बड़े मजबूत टाइप के भी लग रहे हैं हमको ये। तो चार पॉट आए हैं, थोड़े से महंगे हैं लेकिन अब ठीक है। और ये देखिए अच्छे लग रहे हैं। इसकी जो हाइट है ये टेन इंचेस से ज़्यादा थोड़ी लग रही है और जो डायमीटर है ये ट्वेल्व इंचेस का है। एक्चुअली मेरा जो स्नेक प्लांट था मेरे पास वो वो बाल्टी में लगा था प्लास्टिक की, तो वो बाल्टी पूरी टूट गई है। तो स्पेशली मुझे उसी के लिए लेना था क्योंकि काफ़ी घना भी हो रहा था। तो अब मैं उसको इसमें ट्रांसप्लांट कर दूंगी। सारे गमले तो एक साथ यूज़ नहीं करने हैं, लेकिन हाँ जैसे जैसे इंडोर प्लांट्स को ज़रूरत पड़ेगी उस हिसाब से मैं रखती जाऊंगी। तो मजबूत लग रहा है ये, हमें काफ़ी स्ट्रॉन्ग लग रहा है, वो वैसा नहीं लग रहा है। इंडोर से आउटडोर भी रख सकते हैं, लेकिन हमने इंडोर के लिए ही लिया है इसको। तो अच्छा, इसमें ड्रेनेज होल नहीं बना है, इसको बनाना पड़ेगा अगर आपको मतलब ऐसा प्लांट लग, रखना है, लगाना है तो डायरेक्ट इसी में लगाना है। और नहीं तो इसमें ये भी कर सकते हैं कि एज अ कवर प्लांटर भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि कोई छोटा गमला लेके इसके अंदर रख दिया, सुंदर लगेगा, मजबूत है। देखिए ये, ये ऐसे कर रहा है ना, मजबूत लग रहा है देखने में ये। तो इसको कवर प्लांटर के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं। ड्रेनेज होल नहीं बनाना मत बनाइए, और नहीं तो वाटर प्लांट्स भी लगा सकते हैं। तो इस तरीके से काफ़ी यूज़ कर सकते हैं। तो ये ऐसा है देखिए। तो इन सभी का जो सामान का जो भी हमने लिया है, लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे। ये दोस्तों कोई भी रिस्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, ये मैंने अपने पर्पज़ से सारा अपने लिए ख़रीदा है। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।